हेलो दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम लेकर आए आपके बीच बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो, घुटने की समस्या, नी पेन, घुटने में सूजन हो जाना, घुटने में दर्द होना, घुटने चलने पे कटकट की आवाज़ करना, ये कुछ कंडीशन लेकर आए हैं कि घुटने में आखिर ये सब दिक्कत आती है, क्यों आती है। पहले हम लोग कारण को ढूंढेंगे। कारण, कॉज ऑफ Knee Effusion, मतलब घुटने के अंदर पानी बन जाना, घुटने के अंदर जो बोलते हैं कटकट की आवाज़ होती है, ये सब होने का क्या कारण हो सकता है। तो पहली बात हो सकती है आपकी खान पान में, जैसे कैल्शियम की डिफिशियंसी हो गई उस वजह से हो सकता है, कोई भी तरह की इंजुरी हो गई है उस तरह से हो सकता है, कोई चोट लग गई है, मोच आ गई है, कोई तरह का एक्सीडेंट हो गई है, कोई तरह का नर्व का कंप्रेशन हो रहा है। सियाटिका भी एक बहुत बड़ा कारण है। अर्थराइटिस, जो यूरिक एसिड बढ़ जाती है, वो भी एक बहुत बड़ी समस्या है। ये कुछ कंडीशन है। जैसे खान पान में, जैसे हम खाना जो सेवन कर रहे हैं उसमें कैल्शियम और विटामिन डी की मात्रा बहुत कम ले रहे हैं, ओमेगा 3 बहुत कम ले रहे हैं, जिस वजह से ये क्या होती है, नर्व में दिक्कत होती है, धीरे धीरे घुटना जाम होने लगता है, घुटना में फ्यूजन होने लगती है, पानी की मात्रा बढ़ जाती है और घुटने की जो दो बॉन्ड के बीच गैप होती है वो घट जाने की वजह से कभी कटकट की आवाज़ आती है और पैर को मोड़ नहीं देने में परेशानी होती है। तो अब हम बात करेंगे ये लक्षण क्या सब लेकर आएगा। पेशेंट आएगा, बताएगा देखिए मेरा घुटना जो है, घुटना में सूजन हो गई है, घुटना में बहुत तेज़ दर्द होती है, मोड़ नहीं पाते हैं, घुटने को मोड़ते हैं तो सीधे नहीं कर पाते हैं, घुटना मोड़ नहीं पाते, लगती है अंदर से जाम हो गई है, लग रही है अंदर से एक नस तनी हुई है, बहुत तेज़ दर्द होती है, लालपन रहता है, उसमें छूने नहीं देती है, है ना। किसी किसी कंडीशन में आपको ये Knee Effusion, मतलब घुटने के अंदर जो है एक पानी की जैसे बुझाएगा उसको, और दो हड्डी के बीच में जो वो गैप होना चाहिए, गैप ख़त्म हो जाती है, साइनोवियल फ्लूइड वहाँ की ख़त्म हो जाती है। ये कुछ कंडीशन देखने को मिलेगा जब आपको Knee Effusion, नी घुटने के अंदर कटकट की आवाज़ आएगी, घुटना जाम होगी पेशेंट का। तो उनको बताना क्या है, बताने में बताना है क्या, कुछ ऐसी मैनेजमेंट करना है आपको, खान पान में सुधार लाना है, जैसे आपको कोई भी तरह की इंजुरी बार बार हो रही है उसको बचाना है। दूसरा कंडीशन है आप खाने पीने में जिसमें कैल्शियम और विटामिन डी की मात्रा बहुत कम है, जैसे मशरूम हो गई है, पनीर हो गई है, दूध हो गई है, अंडा हो गई है, ओमेगा की मात्रा जिसमें मछली है, ये कुछ जैसे सोयाबीन की दाना हो गई है, मूंग हो गई है, बकरी की दूध हो गई है, ये सब जो है बहुत भरपूर मात्रा है इसमें कैल्शियम, विटामिन डी, ओमेगा 3, ये सब सेवन करने से आपकी घुटने की समस्या बहुत हद तक ठीक हो जाती है। इसके बावजूद भी यदि दिक्कत रह जाए तो इसके लिए बहुत ही कारगर आपके होम्योपैथ में दवाई है। चलिए हम जानते हैं कि ऐसी कौन सी दवा है। इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह का हर जानकारी आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी दवा है, ऐसी कौन सी बेस्ट दवा है जो कि घुटना की कंप्लीट, जो घुटना कहते हैं जाम हो गई है, घुटना में सूजन हो गई है, घुटना में बहुत तेज़ दर्द होती है, घुटना कटकट करती है, घुटना के अंदर पानी बन गई है, इस सारी समस्याओं को हल करने के लिए ये दवाई है जिसका नाम है आपको Kali iod. Kali iod 30 power में लेना है आपको दवाई, 2-2 बूंद करके 3 बार। Kali iod 230 power में 2-2 बूंद करके 3 बार। ये क्या करेगी, घुटने जाम, घुटने में समस्या, घुटने की पानी और घुटने के दर्द, लालपन, कटकट की आवाज़ साड़ी को ठीक करेगी। और इसके साथ एक और दवाई लीजिएगा जो कि आपको जब बताए घुटना में बहुत तेज जाम हो गई है और उसके साथ बहुत तेज दर्द रहती है, तो इसके लिए बायो कॉम्बिनेशन एक दवाई है जिसका नाम है Bio 19। बायो का 19 नंबर जो है आपको लेना कैसे है, सियाने आदमी 6-6 टेबलेट करके 3 बार लीजिएगा और बच्चे के लिए 2-2 टेबलेट 3 बार। किसी भी तरह के जाम घुटने को ठीक करेगा। इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।